साथियो मोदी जी का मूल मंतर है जहांसे में फांसो मोदी सरकार का सफर नामा जो आज हमने देखा वो जुमलों से जहांसो तक है 125 करोड देशवासी मोदी जी के 125 जूठे वादों का जबाब मांग रहे हैं और आज जहां उसकी प्रतिलिपी हम आपको देंगे 125 वादे और उनकी जूठकी उसका अनावरन भी हम इस पत्रकार वारता के आखिर में श्री एहमद पतेल जी से करवाएंगे जैसा मैंने कहा मोदी जी का मूल मंत्र है जहांसो में फासो जब साल 2014 के घोशना पत्र के 125 सवाल खड़े हों तो आज के जहांसा पत्र ये संकल पत्र नहीं है आज के जहांसा पत्र पर भरोसा कैसे करें फिर एक बार उन्होंने किया जहांसा पत्र तयार फिर एक बार उन्होंने किया जहांसा पत्र तयार देश की जनता खारिच करेगी इस बार और जोला उठाकर हो जाओ जाने को तय मोदी सरकार ने देश के विश्वास में विश्ख गोल दिया है देश को आज सरकार पर भरोसा करना भारी पड़ रहा है इस बात की पुष्टी हम नहीं स्यम 2014 के घोशना पत्र भाजप्पा की कमेटी के प्रमुक शिरी मुरली मनोहर जोशी ने की जब उनसे पूछा के मोदी सरकार के पांच साल के बाद कितने नंबर देंगे तो उन्होंने कहा एन आए कोट कौपी में कुछ लिखा हो तो नंबर दूँ अनकोट काम के नाम पर मोदी नाम के विद्यार्थी की कापी कोरी पड़ी है जब कोई अपना काम नहीं करता तो फिर बहाने बाजी करता है बस यही हुआ पांच साल अपनी नाकामी का इल्जाम दूसरों पर मड़ देना और रोज नए बहाने गड़ देना दोस्तों अब जानिये मोदी जी की जूठी घोशनाओं का जो इस बार भी लिखी हैं हमने उन में से ग्यारा बड़ी जूठी घोशनाएं निकाले हैं उनका सच सबसे पहले तो मैं ये कहूंगा कि जासों का गुबारा और जैसा आदर्णिये एहमद पटेल जी ने का वर बनाम न्याय का सहारा आज नामिद शाह जी ने